नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं soldier general duty, soldier tradesman eighth pass और सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास के सिलेबस के बारे में। तो दोस्तों हम अपने चैनल पर आपके लिए वीडियोस तो लेकर आते रहते हैं कि यहाँ पर भर्ती निकली हुई है, यहाँ पर भर्ती निकली हुई है। खास करके दोस्तों हमारे चैनल पर बहुत जल्दी मिल जाती है, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि मेरे चैनल पर आर्मी की जो वैकेंसीज होती हैं जैसे ही रिलीज होती है सबसे पहले आपको उसकी नोटिफिकेशन देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों आज मैंने सोचा कि आपके लिए नोटिफिकेशन देने से काम नहीं चल पाएगा, क्योंकि आपके लिए नोटिफिकेशन के साथ साथ आपको उसका सिलेक्शन प्रोसीजर, भर्ती कैसे होना है और उसका सिलेबस क्या होगा वो भी बताना ज़रूरी है। तो दोस्तों इसीलिए मैंने अपने चैनल पर एक सीरीज़ शुरू की है जिसमें मैं आर्मी की जेसीओज और ओआर, मतलब जितनी भी पोस्ट होती हैं आर्मी में, जैसे क्लर्क हो गया, सोल्जर टेक्निकल हो गया, नर्सिंग असिस्टेंट हो गया, डी फार्मा हो गया, ट्रेड्समैन, जीडी, ठीक है, जो भी ट्रेड्स होती हैं, आरटी जेसीओ, तो जितनी भी ट्रेड्स होती हैं सभी ट्रेड्स का मैं दोस्तों आपके लिए सिलेबस लेकर आपके लिए आ चुका हूं। ठीक है, तो आज हम डिस्कस करेंगे दोस्तों कांस्टेबल जीडी, ट्रेड्समैन और ट्रेड्समैन टेंथ पास के सिलेबस के बारे में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों, मैंने ये सिलेबस जो है वो ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपको दिख रहा होगा सोल्जर जीडी पीडीएफ। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये है, मैं आपको दिखा दूँ, नहीं तो कुछ लोग ये बोलेंगे कि ये घर पे बनाया हुआ है। मुझे पता है यूट्यूब पे मैं लोगों की वीडियोस देखता रहता हूँ, वो लोग फेक वीडियोस डालते हैं और कुछ ठीक भी होती हैं, लेकिन फिर भी जो कमेंट्स होते हैं वो काफ़ी ठीक नहीं होते हैं। कुछ लोगों का काम ही होता है कि किसी की वीडियो पे जाके गलत कमेंट करना। तो मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये दोस्तों Indian Army की तरफ से ही इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड किया गया सिलेबस है। ये आप देख सकते हैं W W W dot join Indian army dot N I C dot in. ठीक है, और अगर आपके लिए ये पता करना है कि ये सिलेबस को मैंने डाउनलोड कहाँ से किया है तो आप कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करें, मैं आपके लिए ये बता दूंगा कि ये सिलेबस मैंने डाउनलोड कैसे किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों आज सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर syllabus for soldier general duty, soldier tradesman tenth pass and soldier tradesman eighth pass. Pattern दोस्तों आपका क्या होगा वो मैं बता देना चाहता हूँ। तो सोल्जर जीडी में जो आपका दोस्तों पैटर्न होगा वो आपका general knowledge, general science, math और लॉजिकल रीजनिंग, मतलब ये चार सब्जेक्ट होंगे आपके रिटन एग्जाम में। ठीक है, चारों सब्जेक्ट के दोस्तों मिक्स क्वेश्चन होंगे यहाँ पे, जिनमें से जनरल नॉलेज, जनरल साइंस और मैथ के होंगे फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चंस। ठीक है, तो यहाँ पर जनरल General Knowledge के पंद्रह क्वेश्चन, जनरल साइंस के पंद्रह क्वेश्चन, मैथ के पंद्रह क्वेश्चन और लॉजिकल रीजनिंग के पाँच क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चन जो दोस्तों होते हैं दो दो नंबर के, मतलब General Knowledge के पंद्रह क्वेश्चन के आपको तीस मार्क्स मिलेंगे। मतलब क्वेश्चन जो होंगे आपके वो आपके दो दो नंबर के क्वेश्चन होंगे। टोटल सौ नंबर का आपका पेपर होगा जिसमें पचास क्वेश्चन होंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अगर आपके पास में एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर्स हैं आप, तो आपका एनसीसी सर्टिफिकेट सी सर्टिफिकेट, ठीक है। तो एनसीसी का अगर आपके पास में सी सर्टिफिकेट है तो आपका रिटन एग्जाम जो होगा वो एग्जेम्प्टेड होगा, मतलब आपको ओनली फिजिकल और मेडिकल ही देना होगा। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे सोल्जर ट्रेड्समैन के बारे में, जो कि टेंथ पास की वैकेंसीज होती हैं, ठीक है। सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास, इसमें भी दोस्तों general sorry general knowledge, logical reasoning, general science और मैथ सेम सिलेबस होगा दोस्तों जीडी की तरह इसका भी, लेकिन इसमें दोस्तों General Knowledge के पंद्रह क्वेश्चंस होंगे, लॉजिकल रीजनिंग के पाँच क्वेश्चंस, जनरल साइंस के पंद्रह क्वेश्चंस और मैथ के पंद्रह क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। सभी क्वेश्चंस दो दो नंबर के होंगे, तो टोटल कुल मिला के पचास क्वेश्चंस होंगे आपके और सौ नंबर सौ नंबर का आपका पेपर होगा। इसमें आपको पास होने के लिए जीडी में सौ में से पैंतीस नंबर लाना अनिवार्य होता है और ट्रेड्समैन में पास होने के लिए सौ में से बत्तीस नंबर लाना आपको अनिवार्य होता है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि केवल आपको ये पैंतीस और बत्तीस नंबर लाने से ही आप पास नहीं हो जाएंगे, क्योंकि आजकल दोस्तों आप सभी को पता है कि मेरिट लिस्ट के आधार पर आपकी जो है वो भर्ती की जाती है हर डिपार्टमेंट में। तो अगर आप पास हो भी जाएंगे और मेरिट में नहीं आएंगे तब भी आपको कोई फ़ायदा नहीं है। उसके बाद में एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है दोस्तों, तो आपका जो रिटन एग्जाम है वो पास माना जाएगा, आपको रिटन एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास। यहाँ पर दोस्तों कुछ खास ट्रेड की भर्ती होती है, जैसे हाउस कीपर और मैस कीपर। केवल यही दो ट्रेड्स हैं जिनकी सोल्जर ट्रेड्समैन एट पास के लिए भर्ती होती है। और मैं बता रहा हूँ सरकारी नौकरी में आज की डेट में केवल आर्मी ही ऐसी संस्था है जिसमें अभी तक आठवीं पास के लिए भी भर्ती किया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों इनका भी जो सिलेबस होगा वो general knowledge, logical reasoning, general science और मैथ होगा। सभी क्वेश्चंस दो दो नंबर के होंगे, टोटल क्वेश्चंस पचास होंगे, मार्क्स सौ होंगे और आपके लिए पास होने के लिए बत्तीस नंबर की ज़रूरत होगी। और दोस्तों आपके पास में सी सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। अगर आपके पास में सी सर्टिफिकेट है तो आपके लिए कोई भी रिटन एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
उसके बाद में दोस्तों हमने आपके लिए मोटा मोटा तो बता दिया है कि कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आते हैं। अभी हम आपको सिलेबस में ये बता दें दोस्तों कि आपका जो General Knowledge होंगे, जनरल साइंस हो, साइंस होगी, उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, मैथ होगा और आपके जो लॉजिकल रीजनिंग है इनमें किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, this test will include questions relating to India and its neighbouring countries, specially pertaining to history, culture, geography. ठीक है, तो ये General Knowledge के जो क्वेश्चंस होंगे दोस्तों वो आपके पास में होंगे इंडिया और इंडिया की जो पड़ोस की कंट्रीज हैं, मतलब पास पड़ोस के देश हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जिसमें दोस्तों खासकर हिस्ट्री, कल्चर और ज्योग्राफी टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, एंड हु. ठीक है, उसके बाद में दोस्तों है in addition abbreviation, sport, sport awards and prizes, trigonometry, Indian armed forces, content, continents and subcontinents, inventions and discoveries, the the Constitution of India, international organization, book and authors, knowledge of important events that have happened in India and at world level, the recent years. ठीक है, current important world events, prominent personalities and etcetera. तो इस टाइप के दोस्तों जो है वो आपके General Knowledge में क्वेश्चंस आते हैं। मैं आपको हिंदी में बता देना चाहता हूँ, इंडिया और इंडिया के पास की जो कंट्रीज हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे आपके, हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी के क्वेश्चंस आएंगे। उसके बाद में कुछ आपके पास में स्पोर्ट्स के क्वेश्चंस आएंगे, कुछ प्राइज के क्वेश्चंस आपसे आएंगे, उसके बाद में कुछ करंट अफेयर्स टाइप के क्वेश्चंस भी आते हैं दोस्तों। ठीक है, तो इस टाइप के आपके General Knowledge में क्वेश्चंस आने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद में हम बात कर लेते हैं जनरल साइंस की। तो जनरल साइंस में questions of general science will include topic related to physics, chemistry and biology. ठीक है, तो जो जनरल साइंस में आपके क्वेश्चंस आएंगे वो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। उसमें दोस्तों जैसे आपके different between living and non living basis of life, cells, protoplasms and tissues, growth and इसी तरह के आपके जो क्वेश्चंस आते हैं, animal elementary knowledge of human body and its important organs. ठीक है, इस टाइप के जो है आपके जनरल साइंस में क्वेश्चंस आएंगे। उसके बाद में आता है आपका मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स में आपके दोस्तों नंबर सिस्टम आता है, computation of whole numbers, decimal and fractions, relationship between numbers, math में आपके ये क्वेश्चंस आएंगे। नंबर दो में दोस्तों आपके आएंगे फंडामेंटल अर्थमेटिक्स ऑपरेशंस। ठीक है, H C F, L C M, ठीक है, इस टाइप के आपके क्वेश्चंस आएंगे। उसके बाद में fraction, percentage, ratio and proportion, square roots, ठीक है, इस टाइप के आपके मैथ में क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, डिस्काउंट हो गया, पार्टनरशिप हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, इस टाइप के आपके छोटे छोटे क्वेश्चंस आएंगे। जैसे टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, ठीक है, इस टाइप के आपके मैथ में क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपका अलजेब्रा, जियोमेट्री और मेंसुरेशन में से कुछ क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद में आपके लॉजिकल रीजनिंग में the questions will be based on the loyalty ability of the candidates of age group ranking between 16 से 20 ईयर्स। ठीक है, तो इस टाइप के आपके जो हैं वो लॉजिकल रीजनिंग में क्वेश्चंस आएंगे। तो ये था दोस्तों आज soldier general duty, soldier tradesman और सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास और एट पास दोनों का पैटर्न और सिलेबस मैं आपके लिए बिल्कुल डिटेल में बता चुका हूँ। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।